सेकंड ब्लॉप में आपका स्वागत है और मेरी डूटी से छुपटी हो गई है तो आज को मैं आपको किलिनिक नहीं दिखा पाऊंगा तो आज हाँ आपको गाड़ी कलक्षन दिखा सकता हूं तो दोस्तों जहां मैं नोकरी करता हूं वहां पर हमारे पास में दो गाड़िया जाना होता है तो फिर हम यह ओडी क्यू सेवन इस्तिमाल करते हैं इस गाड़ी को मैं आपको एक-दो दिन में देखाऊंगा क्योंकि बहुत गंदी हो रखी है तो इसकी मुझे सभपाई करनी पड़ेगी और दोस्तों यह है मेरी बाइक अपाची 200 तो यह मैंने छे महीने पहले किस्तों पे ली थी तो इसकी 6 किस्त जा चुकी 18 किस्त अभी बाकी है तो अभी तो मैं घर जा रहा हूं क्योंकि मेरी दीदी का फोन आया था तो दोस्तों अभी मैं अपने घर जा रहा हूं अपने रूम पे क्योंकि मेरे दोनों जीजी और भांजे भांजी जीजा तो अभी उनका ट्रांसफर दिल्ली हो गया है तो अभी उनके लिए रूम भी दिल्वाना है उनका सारा सामान मेरे घर पे ही पड़ा हुआ है तो फिलाल मैं घर जा रहा हूं और अभी में इस डूटी से जा रहा हूं जो कि मेरी ये पर्मानेंट जॉब है तो रात को आठ तो दोस्तो मैं घर पे आ चुका हूँ, आके नहा लिया हूँ, बाइक मैंने नीचे खड़ी कर दी है, अब अपने रूम में आया हूँ, अभी आपको मैं अपना रूम भी दिखाऊंगा, और मेरे जीजा जी हैं, किचिन में लगे पड़ी हैं, दीदी भी लगे पड़ी हैं, छोटी दीदी बैठी हैं सामने, तो अभी सबसे मिलाता हूँ, तो दोस्तो ये हैं मेरी छोटी दीदी, जो मेरे से छोटी हैं, और अंदर जीजा जी और बड़ी दीदी काम कर रहे हैं, खाना बना रहे हैं, तो ये क्या बन रहा है, ज़रा हमें भी दिखा दो, तो ये तोर ही बनने नहीं है भर के और जीजा जी को बहुत ज्यादा सोख हाइंगे खाना बनाने का तो अब जीजा जी सामने देखो कितने कम जोर हो रहे हैं और इनका कारण बड़ा वेतुंका सä है जीजा इससीधे आना चलके झाल कि ए मि जी यहीं पर रखा हुआ है तो दोस्तों इनका जो यह सामान है सब कुछ यहीं पर रखा हुआ है दस बारे बैग हैं तो यहां पर ट्राइंसफर होके आए तो उन्होंने आज रूम ले लिया है तो वहां पर हम एक दो दिन में सिफ्ट करेंगे तो जो आप टी सेट देख रहे है यह मुझे जीजाजी नहीं गिफ्ट करी थी तो चंडीगर से लेके आए थे तो कैसी लग रही है मैं एक्चुली इसमें फोजी जैसा लगता हूं लेकिन जीजाजी नहीं लगते हैं लेकिन जीजाजी की एक दिक्कत है कि पिछले दो डाई साल से उनकी किटनी में जीज रहे हैं तो मुझे अभी पार्ट टाइम डूटी पर भी जाना पड़ेगा तो मिलते हैं दोस्तों पार्ट टाइम जॉपे मैं आठ बजे करक्ट आठ बजे पहुंच गया था लेकिन आदा घंटा वेट करने के बाद में क्लाइंट बाहर आए और एक बच्चा था बच्चे के साथ में बेवी सीटर थी और एक आणटी थी और एक अंकल थे तो अंकल मेरे साथ आगे बैटे थे और आणटी और बच्चे और बेवी सीटर पीछे बैठे थे तो एक गंटे के ट्रवलिंग करने के बाद में हम एक साधी में पहुँच गए हैं तो अभी मैंने उनको बाहर उतार दिया है और मैं अभी गाड़ी में बैठा हूँ तो अंकल मेरे से बोल के गए कि राहुल जी आप अंदर आके खाना खा लेना तो वैसे आपको मैं एक चीज़ बता दूँ मुझे किसी भी साधी में खाना खाने में कोई इंट्रेस्ट नहीं होता है और मैं ऐसे कभी जाता भी नहीं हूँ तो मैं अपना गाड़ी में बैठा रहता हूँ अपना फिरी फायर खेलता रहता हूँ और वीडियो बगरा या रिल्स बगरा भी देख लेते हैं तो यह रहता है तो बेसिकली अभी जो इनकी जो गाड़ी है ब्रांट न्यू कार है टाटा सफारी तो आज मैंने ये फर्स्ट टाइम चलाई है बहुत अच्छी कार है तो आपको मैं थोड़ा सा गाड़ी का अंदर से दिखाता हम व्यू कैसा है यह है टाटा सफारी का लोगों यह मीटर है और आज मैंने ये फर्स्ट टाइम ड्राइब करी है क्योंकि इससे पहले मैंने टाटा सफारी नहीं चलाई थी क्योंकि हमारे पास तो आपे वर्ना और ओडी है तो यह ओटोमेटिक कार है और बटन से स्टार्ट होती है तो काफी स्मूथ है अच्छी बनाई है लेकिन पहली वाली टाटा सफारी के मुकाबले अच्छी है और इसमें जो है संरूफ पूरो छत्का दे रखा है तो बहुत अ बैले डिलाइट है और इसका सिस्टम ओटोमेटिक है अभी पता है मेरे साथ क्यों है मैं आ रहा अब मैंने मोवाइल में नेविगेशन चला रखा तो इस सिस्टम ने अपने अपी मेरा फॉन कनेक्ट कर लिया अपने अपी जबकि मेरे फॉन में कुछ भी ओन नहीं था मैं मेरे फॉन का स्क्रीन इस पर ओटोमेटिक कैसे हो गया तो साथ यह जो ने एक डिवाइस होता है वह मेरे फॉन में साथ ओन होगा उसकी वज़े से इसने कनेक्ट कर लिया तो काफी स्मार्ट है यह भी गाड़ी तो यह यहां पर वो लोग आई हुए यह बैंकिट हॉल है ब अभी यह लोग जो है रात के अभी कितना बज रहे हैं दस बच के पच्चेस मिनट हो रहे हैं और अभी दस पंद्रे मिनट हम में आई हुए हो गए हैं तो बारह एक बज़े यहां से निकलेंगे निकलने के बाद मैं मैं घर जाओंगा तो मैंने अपनी बाइक इनी के घर पे पार्किंग में खड़ी कर दी है अच्छी जगा थी तो अब रात को जाओंगा फिर उसके बाद मैं घर पहुंचुगा लेकिन मेरे घर से मुश्किल से दस मिनट की दूरी पर है तो आज का विलोग में ही समाप्त करता हूं मिलते हैं नेस्ट विलोग में बाई